मैं मुकेश कुमार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज पॉलिटी का टेस्ट नंबर सेवन लेकर आए हैं और इसमें आपको MOST 50 Question कराया जाएगा CLASS 9 और CLASS 10 का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि और भी जो टेस्ट आए वो आपके मोबाइल पे आसानी से पहुंच जाए और उस, और आप उसको आसानी पूर्वक देख सके और आपकी तैयारी पूर्ण हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पॉलिटी का टेस्ट नंबर सेवन का। पहला क्वेश्चन है कि लोकतंत्र का प्रधान अवगुण है। लोकतंत्र का सबसे प्रधान अवगुण क्या है? अवगुण कह रहा है ना, गुण नहीं कह रहा है, अवगुण यानी इसमें खराबी क्या है। जिसकी लाठी उसकी भैंस, विधि का शासन यह बहुमत का शासन। तो क्या हो जाएगा पहला का? पहला का आंसर हो जाएगा आपको ए नंबर, यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये लोकतंत्र का सबसे बड़ा अवगुण है। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि इनमें से किस प्रकार की शासन व्यवस्था को मूर्खों की सरकार कहा जाता है। किस प्रकार की शासन व्यवस्था को मूर्खों की सरकार कहते हैं? लोकतांत्रिक, सैनिक तंत्र या राजतंत्र। तो क्या हो जाएगा दूसरा का? दूसरा का भी हो जाएगा ए नंबर, यानी लोकतांत्रिक व्यवस्था को मूर्खों का शासन, मूर्खों का सरकार कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं तीसरा नंबर कि मैक्सिको की आज़ादी वर्ष है, यानी मैक्सिको कब आज़ाद हुआ था? 1920, 1925, 1930 या 1935 ईस्वी। तो तीन का क्या हो जाएगा दोस्तों? सी नंबर, यानी मैक्सिको कब आज़ाद हुआ था? 1930 ईस्वी में आज़ाद हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं चार नंबर कि जिम्बाब्वे को अल्पसंख्यक गोरे के शासन से कब मुक्ति मिली थी? यानी जिम्बाब्वे पे किसका अधिकार था? गोरे का अधिकार था। गोरे मतलब अंग्रेजों का अधिकार था। उससे मुक्ति कब मिली ये आपको बताना है। 1970, 1980, 1990 या 2000। तो क्या हो जाएगा चार का? बी नंबर, यानी 1980 ईस्वी में जिम्बाब्वे को गोरे से मुक्ति मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पाँच नंबर कि किस वर्ष प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़े गए? कब जोड़े गए थे? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़े गए। और बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो 1976 ईस्वी में हुआ था बयालीसवें संविधान संशोधन। ठीक है, आपका हो गया पाँच का ए नंबर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन कि राष्ट्रपति संकट काल की घोषणा कब करती है? जब जो मतलब देश में संकट काल की घोषणा राष्ट्रपति कब करेंगे? तो ऑप्शन देखिए, अपने स्वविवेक से, मंत्री परिषद की सलाह से, संसद के प्रस्ताव पर, या डी नंबर है प्रधानमंत्री सहित संपूर्ण मंत्रिमंडल के निर्णय के लिखित रूप से भेजे जाने पर। तो क्या हो जाएगा छः का डी नंबर, यानी प्रधानमंत्री संपूर्ण मंत्रिमंडल के निर्णय के लिखित रूप से भेजे जाने पर राष्ट्रपति संकट काल की घोषणा करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सात नंबर क्वेश्चन कि भारतीय संविधान के बारे में कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? तो ध्यान से देखिएगा, यह धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करता है, या बी नंबर ऑप्शन है यह एक धर्म को राजकीय धर्म बनाता है, और सी नंबर ऑप्शन है सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने की आज़ादी, और डी है कि किसी धर्म समुदाय में सभी नागरिकों को बराबरी का अधिकार देता है। तो सात का क्या हो जाएगा? बी नंबर, यानी कौन सा गलत है? तो यह एक धर्म को राजकीय धर्म बनाता है, ये गलत है, यानी भारत में कोई भी ऐसा राजकीय धर्म नहीं है, है ना। यहाँ धर्म निरपेक्ष राज्य है, यानी अभी कोई भी धर्म मानने की आज़ादी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आठ नंबर क्वेश्चन कि भारत में संघ एवं राज्यों के बीच अधिकारों का विभाजन कितनी सूची में किया गया है, है ना। तो ऑप्शन देखिए, संघ और राज्य, बी नंबर है संघ राज्य समवर्ती, और सी नंबर है संघ और डी नंबर है राज्य। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बी नंबर, यानी भारत में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, यानी तीन सूचियों का वर्णन किया गया है। और ये कितने बारह जो सूची है, है ना, बारह जो अनुसूची है, और ये कितने किया गया है? तो सातवीं अनुसूची में इसका वर्णन किया गया है। ठीक है, संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची। संघ सूची पे कानून कौन बनाएगा? केंद्र सरकार। और राज्य सूची पे कौन बनाएगा? राज्य सरकार। और समवर्ती सूची पे दोनों के मिलकर बनाते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाइन नंबर कि दलित पैंथर्स में कार्यक्रम में, दलित पैंथर्स के कार्यक्रम में कौन संबंधित नहीं है? यानी दलित पैंथर्स जो कार्यक्रम था इससे कौन संबंधित नहीं है? तो जाति प्रथा का उन्मूलन, दलित सेना का गठन, भूमिहीन किसानों की उन्नति, या डी नंबर औद्योगिक मजदूरों की शोषण से मुक्ति। तो क्या हो जाएगा नौ का ए नंबर, यानी जाति प्रथा का उन्मूलन से संबंधित ये नहीं था, बाकी तीनों से ये संबंधित था, यानी दलित सेना का गठन से संबंधित था, भूमिहीन किसानों की उन्नति से संबंधित था, और डी नंबर है औद्योगिक मजदूरों के शोषण से भी ये संबंधित था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दस नंबर क्वेश्चन कि सूचना का अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? कहाँ से हुई थी सूचना का अधिकार आंदोलन की शुरुआत? राजस्थान, दिल्ली, तमिलनाडु या बिहार। तो क्या हो जाएगा आपका दस का आंसर हो जाएगा दस का क्या हो जाएगा? ए नंबर यानी राजस्थान से ये शुरू हुआ था सूचना का अधिकार आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ग्यारह नंबर यानी एन एस एस ओ का पूर्ण रूप क्या है, यानी इसका फुल फॉर्म क्या है, तो आप लोग देख लीजिए। ऑप्शन नंबर ए है नेशनल सिंपल सक्सेस ऑर्गेनाइजेशन या नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, या सी नंबर है नेशनल सैंपल सक्सेस ऑर्गेनाइजेशन, या डी नंबर है इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा ग्यारह का बी नंबर यानी national sample survey organisation. Full form भी आपको एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि राष्ट्रीय कोष का अभिरक्षक कौन सा अंग है। राष्ट्रीय कोष का अभिरक्षक कौन सा अंग है? कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधानमंडल या सिविल कर्मचारी। तो क्या हो जाएगा बारह का? बारह का हो जाएगा आपको सी नंबर यानी विधानमंडल जो है ये राष्ट्रीय कोष का अभिरक्षक का ये अंग है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं तेरह नंबर कि निम्न में कौन पंचायती राज से संबंधित है? पंचायती राज से कौन सा आयोग संबंधित है? नानावती आयोग, लिब्राहम, लिब्रा सॉरी दूसरा नंबर ऑप्शन है बलवंत राय मेहता समिति आयोग, सी नंबर है लिब्राहन आयोग या डी है शाह आयोग। तो आपका तेरह का आंसर हो जाएगा बलवंत राय मेहता समिति। ये किससे संबंधित है? तो पंचायती राज से संबंधित है। ठीक है, इसको कब लाया गया था? तो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में ये आया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं चौदह नंबर कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने हृदय एवं आत्मा किसे कहा? हृदय और आत्मा किसे कहे थे? कौन? तो बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर ने संपत्ति के अधिकार को, शिक्षा के अधिकार को, धर्म के अधिकार को या संवैधानिक उपचारों के अधिकार। तो क्या हो जाएगा आंसर? डी नंबर यानी संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भीमराव अंबेडकर ने हृदय एवं आत्मा कहे थे। संवैधानिक उपचारों के अधिकार अनुच्छेद कितने के अंतर्गत है? तो अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत है। और अगर क्वेश्चन आपको पूछे कि संविधान का हृदय एवं आत्मा किसे कहा जाता है तो हो जाएगा प्रस्तावना। ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछे संविधान का हृदय एवं आत्मा तो प्रस्तावना, और अगर क्वेश्चन पूछे कि भीमराव अंबेडकर ने हृदय एवं आत्मा किसे कहे हैं तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। तो ये दोनों क्वेश्चन हमेशा फंसाते रहता है, कभी वैसे पूछता है कभी ऐसे पूछता है, तो आप दोनों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पंद्रह नंबर, भारत के प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? लोकसभा के कार्यकाल के साथ, राष्ट्रपति के कार्यकाल के साथ, या सी नंबर है जब तक उसे लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त हो, या डी है पाँच वर्ष। तो क्या हो जाएगा इसका? सी नंबर यानी जब तक प्रधानमंत्री को लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त रहेगा तब तक वो प्रधानमंत्री रहेंगे। ठीक है, यानी पाँच साल तक अगर उनका बहुमत प्राप्त है तो पाँच साल तक रहते हैं। ठीक है, नहीं तो पाँच साल के पहले भी उनको भंग किया, हटाया जा सकता है, भंग किया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर कि कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है, कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं यानी जिसका वर्णन संविधान में नहीं किया गया है, तो ऐसा कौन सा निकाय है? चुनाव आयोग, वित्त आयोग, योजना आयोग या संघ लोक सेवा आयोग। तो क्या हो जाएगा? योजना आयोग जो है इसका संविधान में वर्णन नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा। सोलह का क्या हो जाएगा? सी नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्रह नंबर कि निम्न में किसने उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश तथा लोकसभा अध्यक्ष के पदों को सुशोभित किया था? किसने था जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, है ना, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश और लोकसभा अध्यक्ष यानी दोनों पद पे वो रह चुके थे, वो कौन थे? एम हिदायतुल्ला, के एस हेगड़े या सुब्बा राव या बी पी एन भगवती। तो क्या हो जाएगा सत्रह का? सत्रह का हो जाएगा बी नंबर, यानी के एस हेगड़े जो थे ये उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश भी रह चुके थे और लोकसभा के अध्यक्ष भी ये रहे थे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? बी नंबर आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश विधानसभा द्वारा कितने समय में पारित करना होता है? कितने समय में पारित करना होता है? आठ सप्ताह, दस सप्ताह, बारह सप्ताह या छः सप्ताह। तो क्या हो जाएगा अठारह का? अठारह का हो जाएगा आपको डी नंबर, यानी राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश विधानसभा द्वारा छः सप्ताह के अंदर उसको पारित करना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं उन्नीस नंबर कि निम्न में कौन सा विषय संघ सूची के अंतर्गत आता है? संघ सूची के अंतर्गत कौन सा विषय आता है? पुलिस, जनगणना, भू आगम या लोक स्वास्थ्य। तो क्या हो जाएगा उन्नीस का? उन्नीस का हो जाएगा जनगणना जो है ये संघ सूची के अंतर्गत आता है, है ना। और अगला जनगणना कब होने वाला है? तो 2021 में, है ना। दस साल के अंतराल पे जनगणना किया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट जनगणना कब होगा? दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार इक्कीस में, है ना। ग्यारह नहीं, ग्यारह में तो हो चुका था, अब नेक्स्ट कब होगा? 2021 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि कोई ग्राम पंचायत विघटित होती है तो कितनी अवधि के भीतर चुनाव करवाए जाते हैं? ठीक है, ढाई वर्ष, एक वर्ष, छह माह या तीन माह, है ना। जैसे कोई ग्राम पंचायत विघटित हो गई है ना, तो कितने समय बाद दोबारा उसको चुनाव कराया जाएगा? तो आपको बताना है। बीस का क्या हो जाएगा? सी नंबर, यानी छः माह के अंदर फिर से चुनाव कराया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं twenty one, twenty one number question है कि पंचायती राज प्रणाली किस सिद्धांत पे आधारित है? केंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण या दोनों या कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन का बी नंबर, यानी विकेंद्रीकरण पे ये आधारित है पंचायती राज प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी टू नंबर कि प्रस्तावना के अनुसार परम शक्ति किसके हाथ में होती है? संसद के हाथ में, संविधान के हाथ में, राष्ट्रपति के हाथ में या जनता के हाथ में? तो क्या हो जाएगा? 22 का आपका हो जाएगा डी नंबर, यानी जनता के हाथों में होती है प्रस्तावना के अनुसार परम शक्ति। चलिए अगला क्वेश्चन है 23 कि भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है? जो राष्ट्रपति है, एक राष्ट्रपति, एक व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? तो एक बार, दो बार, तीन बार या जितनी बार चाहे। तो क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी जितनी बार वो चाहे उतनी बार राष्ट्रपति बन सकता है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन 24 कि किन राज्यों में साझा उच्च न्यायालय है? साझा मतलब कहने का अर्थ हुआ कि एक ही राज्य में है और वहाँ जो है दोनों राज्य का मतलब वहाँ निपटारा किया जाता है, ठीक है, मामला। तो वो कौन से राज्य हैं? कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, महाराष्ट्र, गोवा या एमपी राजस्थान। तो क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र और गोवा, ये जो दो राज्य है इसका एक ही न्यायालय है, है ना, उच्च न्यायालय है, और वो कहाँ है? महाराष्ट्र में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 25 कि राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ था, है ना। एक आता है क्वेश्चन पुनर्गठन और एक आता है गठन। अगर गठन पूछे तो आपको मारना है उन्नीस सौ तिरपन और अगर पुनर्गठन पूछे तो उन्नीस सौ छप्पन। बस पुनर् लग गया तो उन्नीस सौ छप्पन और गठन है तो उन्नीस सौ तिरपन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पुनर्गठन उन्नीस सौ छप्पन, यानी ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी सिक्स कि संविधान, संविधान का कौन सा संशोधन राजनीतिक दल बदल से संबंधित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। संविधान का कौन सा संशोधन दल बदल से संबंधित है? तो दल बदल के संविधान संशोधन हुआ था तो बावनवां संविधान संशोधन के अंतर्गत दल बदल हुआ था। और बावनवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था बावनवां संविधान संशोधन, ठीक है, दल बदल। और इसको कैमी अनुसूची में रखा गया है तो दसवीं अनुसूची में रखा गया है, उन्नीस सौ पचासी में हुआ था और बावनवां संविधान संशोधन के अंतर्गत। तो इतनी बात याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सेवन। और दोस्तों अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो आवे वो आप उसको आसानी पूर्वक देख सके। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारतीय संविधान में राज्य की शक्तियां एवं कार्य किस प्रकार से विभाजित किए जाते हैं। दो सूची में, तीन सूची में, चार सूची में या पांच सूची में। तो अभी आपको बताए थे थोड़ा देर पहले कि कितनी सूचियों में, तो तीन सूचियों में विभाजित किया गया। कौन कौन? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 28 नंबर, 28 क्वेश्चन है कि भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की जिम्मेदारी किसकी है? संसद को, स्थानीय प्रशासन को, निर्वाचन आयोग को या निर्वाचन अधिकारी को? तो क्या हो जाएगा? निर्वाचन सूची तैयार करने की जिम्मेदारी किसे होती है? तो 28 का हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी निर्वाचन आयोग का ये जिम्मेदारी होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 29 नंबर क्वेश्चन कि पंचायती राज व्यवस्था में पंचायत समिति का गठन किस स्तर पर किया जाता है? ब्लॉक स्तर, जिला स्तर, राज्य स्तर या ग्राम स्तर? तो क्या हो जाएगा? 29 का ए नंबर, यानी ब्लॉक स्तर पे किया जाता है पंचायत समिति का गठन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 30 नंबर, 30 नंबर क्वेश्चन है कि हमारे राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे कौन सा आदर्श वाक्य लिखा हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या लिखा हुआ है? सत्य शिवम, सत्यम शिवम या सत्यम सर्वत्र सुंदरम या सत्यमेव जयते या जय हिंद। तो क्या लिखा हुआ है? सत्यमेव जयते ये लिखा हुआ है। ठीक है, चलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में कौन सा, कौन भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे, है ना? प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे बी आर अंबेडकर, अलादी कृष्णस्वामी, राजेंद्र प्रसाद या गोपालाचारी अयंगर। तो क्या हो जाएगा? 31 का हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी राजेंद्र प्रसाद जो ये प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे। ठीक है, ये संविधान सभा के अध्यक्ष थे ये, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 32 नंबर कि संसद के संयुक्त अधिवेशन में किसी विधेयक पर निर्णायक मत देने का अधिकार किसे है? राज्यसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष या लोकसभा उपाध्यक्ष या प्रधानमंत्री। तो क्या हो जाएगा? बत्तीस का, बत्तीस का हो जाएगा सी नंबर, यानी लोकसभा अध्यक्ष को निर्णायक मत देने का अधिकार होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तैतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत के संविधान, भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का निर्धारण करता है? कौन सी अनुसूची है जो राज्यसभा में सीटों के बंटवारा का निर्धारण करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या हो जाएगा? चौथी अनुसूची में सीटों के बंटवारे का आवंटन किया गया है। ठीक है, और पांचवी में क्या था? तो एस सी एस टी, ठीक है, और तीसरी में क्या है और छठी में क्या है, ये आपको बताना है कि तीसरी और छठी में क्या था। चलिए अगला देखते हैं, क्योंकि वो हम पढ़ा चुके हैं आपको, अगर उसमें नहीं पढ़े हैं तो वीडियो जाकर देख लीजिए। और चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन बताइए कि भारत पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र कब बना? 26 जनवरी 1950, 26 नवंबर 1930, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास या 26 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन। तो क्या हो जाएगा? चौंतीस का आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, यानी 26 जनवरी 1950 को भारत एक लोकतांत्रिक गणतंत्र राष्ट्र बन गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए 35 कि निम्न में से किस देश में अलिखित संविधान है, यानी बहुत कम ही बातें वहाँ लिखी गई है, यानी अलिखित है, है ना, 99% अलिखित है। वो कौन सा देश है, यानी लिखा नहीं गया है। जैसे भारत का संविधान क्या है, लिखित संविधान है, है ना। तो आप ऑप्शन देखिए यूएसए, यूके, पाकिस्तान या भारत। तो क्या हो जाएगा पैंतीस का, पैंतीस का हो जाएगा यूके, यानी यूनाइटेड किंगडम, यानी इंग्लैंड का जो संविधान है वो अलिखित यानी लिखा हुआ नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए 36 नंबर कि निम्न में कौन सा विषय राज्य सूची के अंतर्गत आता है। जो विषय दिया गया है निम्न में, ये कौन सा है जो राज्य के अंतर्गत आता है, कृषि, दंड विधि या शिक्षा या रक्षा। तो क्या हो जाएगा 36 का ए नंबर, यानी कृषि जो है ये राज्य सूची के अंतर्गत आता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछते रहता है कि कौन सा विषय जो किस राज्य सूची के अंतर्गत आता है, कौन है जो संघ सूची के अंतर्गत आता है। तभी बताया थे जनगणना किसके अंतर्गत आता है, तो संघ सूची के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए 37 कि किस वर्ष में भारत के राष्ट्रपति ने आंतरिक व्यवस्था के कारण आपात स्थिति लागू की थी। तो आपात स्थिति कब लागू किया गया था, तो 37 का आप लोग फटाफट जवाब दीजिए, क्या हो जाएगा 1975 ईस्वी में इंदिरा जी के समय में, है ना, इंदिरा गांधी के समय में आपातकाल लागू किया गया था, आंतरिक व्यवस्था, है ना, आंतरिक आपातकाल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 38 नंबर क्वेश्चन कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लोक लेखा संबंधी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करते हैं, वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या मुख्य न्यायाधीश। तो क्या हो जाएगा 38 का, 38 का हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी राष्ट्रपति को वो प्रस्तुत करते हैं नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लोक लेखा, ठीक है ना, लेखा जोखा जो होता है हिसाब किताब वो राष्ट्रपति को प्रस्तुत करते हैं। अगला क्वेश्चन है 39 कि भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था। देखिए क्वेश्चन फिर से आ गया कि राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था, तो आप बताइए, अभी आपको जवाब बताए थे यानी 1956 में। अगर गठन पूछे तो उन्नीस सौ तिरपन में, और पुनर्गठन उन्नीस सौ छप्पन, ये दोनों याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है समता का अधिकार अनुच्छेद कितने में है, है ना, समता का अधिकार अनुच्छेद कितने में है, अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20 या अनुच्छेद 18। तो क्या हो जाएगा आपका, आपका क्या हो, 40 का आंसर हो जाएगा ए नंबर यानी अनुच्छेद चौदह में है समता का अधिकार, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 41 नंबर, 41 क्वेश्चन है आपका कि भारत के किसी राज्य के उच्च न्यायालय को प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? यानी भारत के किसी राज्य के राज्य में उच्च न्यायालय होता है, उसकी प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? महिला पूछ रहा है, है ना, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो सुन सुनंदा भंडारे, फातिमा बीवी या लीला सेठ या अन्ना चांडी। तो क्या हो जाएगा इकतालीस का? इकतालीस का हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी लीला सेठ जो थी ये प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश है ना, ये मुख्य न्यायाधीश थी, ठीक है। और ये कहाँ की थी? तो ये दिल्ली उच्च न्यायालय की थी, है ना, ये भी याद रखिएगा, दिल्ली उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश थी। अगला क्वेश्चन देखिए 42 नंबर क्वेश्चन, कौन से एक राज्य को भारत का पहला भाषा राज्य होने का सम्मान प्राप्त हुआ? तो कौन सा राज्य है जिसको पहला भाषा राज्य बनाया गया था? तो वो कौन सा होगा? आंध्र प्रदेश, यानी बी नंबर, ठीक है, बयालीस का बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, तैंतालीस नंबर की संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से किसके शासनकाल के दौरान हटाया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संपत्ति के अधिकार पहले क्या था? मौलिक अधिकार था, पहले मौलिक अधिकार सात था, लेकिन वर्तमान में कितना है? छः है, है ना। संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। संपत्ति के अधिकार अनुच्छेद कितने में है? इकतीस में है, और इसको हटा करके कहाँ रखा गया? तो अनुच्छेद तीन सौ के क में रखा गया है कानूनी तौर पे, ठीक है, याद रखिएगा। और इसको हटाया गया 78 यानी अठहत्तरवां संविधान संशोधन कब? तो उन्नीस सौ, सॉरी अठहत्तरवां नहीं, अठहत्तरवां, चौवालीसवां संविधान संशोधन, गलती थोड़ा सा, चौवालीसवां संविधान संशोधन है ना, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में, ठीक है, यहाँ अठहत्तर होगा, उन्नीस सौ अठहत्तर में इसको हटाया गया था चौवालीसवां संविधान संशोधन के तहत, ठीक है, याद रखिएगा। तो क्वेश्चन जो आपका है कि जो चौवालीस संपत्ति के अधिकार है, है ना, इसको किसके शासनकाल के दौरान हटाया गया था? इंदिरा गांधी सरकार, मोरारजी देसाई, नरसिम्हा राव सरकार या वाजपेयी सरकार। तो क्या हो जाएगा 43 का बी नंबर, यानी मोरारजी देसाई के सरकार के दौरान इसको हटाया गया था, है ना, 1978 में, चौवालीसवां संविधान संशोधन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका 44 नंबर की किसी किस स्थिति में, है ना, किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट जारी की जाती है? कौन सी स्थिति में जारी की जाती है बंदी प्रत्यक्षीकरण, है ना? पांच प्रकार के रीट जारी किया जाता है, आपको पता है, ठीक है ना, सर्वोच्च न्यायालय जारी करता है। तो ऑप्शन देखिए, संपत्ति की हानि होने पर, अतिरिक्त कर वापसी पे, या दोषपूर्ण पुलिस नजरबंदी पर, या भाषण की स्वतंत्रता का उल्लंघन करने पर। तो क्या हो जाएगा चौवालीस का?
सी नंबर यानी दोषपूर्ण पुलिस नज़रबंदी करने पे या बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट जारी किया जाता है। यानी आप कोई अगर अपराध करते हैं, कोई अपराध करता है तो उसको 24 घंटा के अंदर न्यायालय में प्रस्तुत करना रहता है, इसी को कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। अगला क्वेश्चन देखिए 45 नंबर, भारतीय संविधान में कितने प्रकार की आपात की व्यवस्था की गई है? कितने प्रकार की आपात की व्यवस्था की गई है? दो, तीन, चार या कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा 45 का बी नंबर यानी तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। वो अनुच्छेद कितने में है? तो बावन, छप्पन, साठ, यानी तीन सौ बावन, ठीक है, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। तीन सौ बावन में क्या है? राष्ट्रीय आपात, छप्पन में क्या है? राष्ट्रपति शासन, और साठ में क्या है? वित्तीय आपात। वित्तीय आपात अभी तक लागू नहीं हुआ है कभी भी। राष्ट्रपति शासन तो बहुत बार लागू हो चुका है, है ना, राष्ट्रपति शासन तो बहुत बार लागू हो चुका है। और तीन सौ बावन जो है राष्ट्रीय आपात अभी तक तीन बार लागू हुआ है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, doctor B R Ambedkar या महात्मा गांधी या एम ए जिन्ना। तो क्या हो जाएगा? छियालीस का हो जाएगा आपका बी नंबर यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए 47, संसदीय रूप का विचार कहाँ से लिया गया है? संसदीय शासन व्यवस्था कहाँ से लिया गया है? अमेरिका, ब्रिटेन, आयरलैंड या रूस। तो संसदीय व्यवस्था कहाँ से लिया गया है? सैंतालीस का हो जाएगा आपका ब्रिटेन से लिया गया है संसदीय शासन प्रणाली। और अगर कहे संघीय शासन प्रणाली कहाँ से लिया गया है, तो संघीय क्या हो जाएगा? कनाडा से लिया गया है, ठीक है, संघीय कनाडा से और संसदीय ब्रिटेन से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 78 नंबर, अनुच्छेद 75 के तीन के अनुसार मंत्रिपरिषद किसके प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होती है? राष्ट्रपति, संसद, लोकसभा या राज्यसभा। तो 48 का क्या हो जाएगा? सी नंबर यानी लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होती है, ठीक है। अगर कहे व्यक्तिगत रूप से तो राष्ट्रपति के प्रति और सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए 49 नंबर कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के अनुसार कितने वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है, यानी घोषणा की गई है? तो क्या हो जाएगा उनचास का ए नंबर यानी चौदह वर्ष से कम वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की व्यवस्था की गई है। किसके अनुसार? तो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के अनुसार। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आज का लास्ट क्वेश्चन। और दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी वीडियो आएगा वो आप तक पहुंच जाएगा, आप उसको आसानी से देख सकते हैं, आप एग्जाम में पास कर सकते हैं। तो चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
और अगर आप सीटेट की तैयारी करना चाहते हैं तो भी आपको तैयारी कराया जाएगा फरवरी से, क्योंकि सीटेट का नोटिफिकेशन आ चुका है, है ना, जुलाई में एग्जाम है आपका। तो चलिए देखते हैं संविधान की व्याख्या कौन करता है, विधानमंडल, कार्यपालिका, न्यायपालिका या राष्ट्रपति। तो संविधान की व्याख्या कौन करता है? तो हो जाएगा न्यायपालिका संविधान की व्याख्या करता है। चलिए तो हमारा आज का ये सेशन ख़त्म होता है और फिर कल मिलते हैं आप सभी से। तब तक के लिए आप लोग तैयारी करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक। अभी से ही आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए और तब मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।